Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको class 12 subject Indian economy का जो चैप्टर नंबर 4 हमारा चल रहा है economic reforms since 1991 new economic policy, उसका टॉपिक globalisation कराने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, इससे पिछली वीडियो में मैं आपको प्राइवेटाइजेशन और लिबरलाइजेशन दोनों करा चुका हूँ। अब आज हम इस वीडियो में बात करेंगे globalisation की कि globalisation होता क्या है। पहले हम इसके डेफिनेशन या मीनिंग की बात करते हैं। Globalization means integrating the economies of a country. एक इकोनॉमी कंट्री की इकोनॉमी को दूसरी कंट्री की इकोनॉमीज के साथ under conditions of free flow of trade and capital across borders. एक इकोनॉमी कंट्री की इकोनॉमी को दूसरी कंट्रीज की इकोनॉमीज के साथ फ्री फ्लो ऑफ ट्रेड, मतलब खुला व्यापार, बिना रिस्ट्रिक्शंस के व्यापार और कैपिटल का आदान प्रदान अक्रॉस द बॉर्डर्स हो, उसको हम क्या बोलते हैं? Globalization. सो globalisation को अगर मैं आपको समझाऊं तो क्या क्या हो गया, जैसे सपोज इंडिया है, India rest of the world की बाकी कोई भी कंट्री जैसे यूएसए है, जैसे यूके है, जैसे जर्मन है, ठीक है जी, ठीक है, ओके, जैसे फ्रांस है, इन कंट्रीज़ के साथ ट्रेड करें, वहाँ पे अपना सामान हम एक्सपोर्ट करें और वहाँ से हमारा सामान, वहाँ वाली कंट्री से अपना सामान यहाँ बेचें, मतलब हम इंपोर्ट भी करें। फ्री फ्लो, फ्री फ्लो का मतलब अगर हमें वहाँ पे कोई बेचने की रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए और उनको भी यहाँ पे बेचने की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए। डब्ल्यू टी ओ के अंडर ये पॉसिबल है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का जब जो ट्रीटी हुई थी उसके अंडर ये पॉसिबल है कि कंट्रीज, अब ये पूरी दुनिया एक वर्ल्ड इकोनॉमी बन गई है जिसको हम वसुधैव कुटुंबकम भी बोलते हैं। तो इंडिया सिर्फ अब अपने तक सीमित नहीं रहा, कोई भी देश अब अपने तक सीमित नहीं रहा, वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में free flow of goods, free flow of goods and services and capital across the borders, across the borders मतलब देश के आर पार, ठीक है, देश के अंदर या देश के बाहर ये सामान को या कैपिटल को मूव करा सकते हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने जानबूझ के इस बाउंड्री लाइन से बाहर लिखा ताकि आप अच्छी तरह समझ पाओ, ठीक है जी। एक कंट्री दूसरी कंट्री में सामान को बेचना freely without any restrictions, okay, इसको हम globalisation बोलते हैं। सो globalization में be defined as a process associated with the increasing openness, openness लाना, growing economic interdependence, economic interdependence एक दूसरे पे डिपेंडेंट होना, एक कंट्री एक पर्टिकुलर आइटम के लिए दूसरे पे निर्भर है और दूसरी कंट्री हम पे निर्भर है, एंड डीपनिंग इकोनॉमिक इंटीग्रेशन, और उनको और गहरा करना इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को इन द वर्ल्ड इकोनॉमी। अब अगर हम बात करें तो अब इंडिया की इकोनॉमी, जो इंडिया की इकोनॉमी है वो सिर्फ एक देश तक या एशिया कॉन्टिनेंट तक सीमित ना रह के वर्ल्ड के साथ इंटीग्रेट हो जाए, पूरे वर्ल्ड के साथ इंटीग्रेट हो जाए। वो सिर्फ अपने देश में ही सामान बेचे या बनाए ना, या सिर्फ वहाँ बेचे ना ही सिर्फ एक ही कॉन्टिनेंट में, मतलब free flow of trade and capital with rest of the world, किसी भी कंट्री के साथ। ओके, मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ। Globalisation में be defined as a process of associated with increasing openness, खुलापन आए, ठीक है, उससे क्या होगा, इकोनॉमीज ग्रोइंग करेंगी, एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंस होंगी और deepening economic integration in the world economy. और उसके बाद economic reforms aim at integrating the Indian economy with the global economy. और जो ECONOMIC REFORMS हैं वो किस लिए बन, ए, ए, किस पे एम करेंगे, वो integrating the Indian economy with the global economy. Indian economy को, Indian economy को दूसरी कंट्रीज के इकोनॉमीज के साथ जोड़ के रखेंगे, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, किसी भी कंट्री का नाम हो सकता है, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड के साथ इंटीग्रेट करना, जोड़ना हो सकता करेंगे, जोड़ने के लिए, इकोनॉमीज को जोड़ने के लिए। As a result there will be unrestricted flow of goods and services. ये तो मैंने आपको पहले भी बताया कि unrestricted flow of goods and services, वो हम जब जेन्युइनली ट्रेड करेंगे तो हमें वहाँ पे क्वांटिटी से रिलेटेड रिस्ट्रिक्शंस, ठीक है जी, और ये आइटम नहीं बेचनी, ये ऐसी आइटम नहीं बेचनी, इस तरीके की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी। अगर हम किसी कंट्री को अपने देश में कोई भी सामान बेचने से मना नहीं कर सकते या मना नहीं करते तो हमें भी वो लिबर्टी और फ्रीडम होनी चाहिए। और यही वर्ल्ड इकोनॉमी में, globalisation में होता है। टेक्नोलॉजी का आदान प्रदान, नई टेक्नोलॉजी हम सीखें, expertise between India and the rest of the world, और एक्सपर्टाइज का एक्सचेंज हो, फ्री फ्लो हो, मतलब जो एक्सपर्टाइज हमें है, हमारे पास है, वो हम लोगों को सिखाएँ, लोगों को मतलब रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में, और उनसे वो चीज़ सीखें जो हमारे पास एक्सपर्टाइज जिस चीज़ की नहीं है। Particularly it is expected that the capital and technology of flow from will flow from the developed countries to the toward India. तो इससे होगा क्या, इससे हमारा ही फायदा होगा कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं like European countries, like USA, Canada, ठीक है, और यूके की कंट्रीज, जो यूरोप की कंट्रीज है, फ्रांस, जर्मन, ये कंट्रीज अपनी कैपिटल हमारे पास लगाएँगे, क्योंकि हमारे देश में वैसे भी कैपिटल की कमी है, और वहाँ से एडवांस टेक्नोलॉजी हमारे पास आएगी डेवलपिंग कंट्री से, डेवलप्ड कंट्री से हमारे देश के तो तरफ आएगी। सो, उसके बाद हम बात करेंगे अब policy strategies promoting globalisation of the Indian economy. So कौन सी स्ट्रेटजीज अपनाई गई थी प्रमोट globalisation को प्रमोट करने के लिए Indian Economy में? पहला है increase in equity limit of foreign investment. जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट की लिमिट थी उसको इक्विटी की इंक्रीज कर दिया। इक्विटी का यहाँ आपको सिंपल मतलब पता है कि कैपिटल होता है। Equity limit of foreign capital investment has been raised from initial 40%, now it ranges between 51 to 100%। पहले ये सिर्फ 40% था, तक था, फॉरेन कैपिटल हमारे देश में सिर्फ 40% तक किसी, अ, बिजनेस एंटरप्राइज में लग सकती थी, अब ये 51 से लेकर 100% तक हो गई है। और उसके बाद एक्सपोर्ट ट्रेडिंग हाउसेस हैं जो Have been all, have been have also been allowed foreign capital investment up to 100%। और एक्सपोर्ट ट्रेडिंग हाउसेज जो बने हुए हैं, जिसको ई ओ यू भी बोलते हैं, वहाँ तो ऑलरेडी ये चीज़ हो चुकी है, 100% तक इन्वेस्टमेंट उसमें भी हो सकती है। ओके जी। और दूसरा partial convertibility. Partial convertibility, naturally convertibility का यहाँ मतलब है एक्सचेंज करना डॉलर को, पाउंड को, किसी भी फॉरेन कंट्री की करेंसी को अपने देश की करेंसी के साथ partial. To achieve the objective of globalisation, partial convertibility of Indian rupee has been allowed for following transaction. Partial convertibility हम फॉलोइंग ट्रांजेक्शन के लिए कर सकते थे, कर सकते हैं अब 1991 के बाद। पहला है import and export of goods and services, import and export of goods and services के लिए। दूसरा payment of interest and dividend on investment, payment of interest dividend on investment. And तीसरा remittance to meet family expenses, और अपने फैमिली एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए भी आप डॉलर को या पाउंड को या किसी भी फॉरेन करेंसी को आप कन्वर्ट करा सकते हो। उसके बाद partial convertibility refers to sale and purchase of foreign currency at the market price. समझ लग गया ना कि पार्शियल कन्वर्टेबिलिटी का मतलब है कि हम फॉरेन करेंसी को सेल या परचेज कर सकते हैं मार्केट रेट पे। तो जाहिर है ज़्यादातर जब हम फॉरेन करेंसी की बात करते हैं तो हमारे माइंड में जो एग्जाम्पल आती है वो डॉलर या पाउंड की ही आती है, ठीक है जी। तो हम ज़्यादातर एग्जाम्पल भी इसी की ही कोट करते हैं। बाकी किसी भी कंट्री की करेंसी फॉरेन करेंसी होती है उसको कन्वर्ट करने को भी partial convertibility at market price पे की जा सकती है, ठीक है जी। उसके बाद तीसरा long term trade policy. In conformity with the economic reforms, foreign trade policy is in force for a larger longer duration, ठीक है जी। अब जो ट्रेड पॉलिसी बनाई गई है नई रिफॉर्म्स के, वो लंबे ड्यूरेशन के लिए बनाई गई है, 2 या 4 साल की पॉलिसी नहीं बनाई। Implying that it is a liberal policy, because ये एक लिबरल पॉलिसी है जिसमें रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। Under this policy all the restrictions and controls of foreign trade have been removed. इसमें क्या किया गया, सारी रुकावटें और जितने भी नियंत्रण किए गए थे, कंट्रोल्स लगाए हुए थे, चेक पॉइंट्स लगाए हुए थे फॉरेन ट्रेड में, वो रिमूव कर दिए गए थे। ये कंट्रोल या रिस्ट्रिक्शंस इसलिए लगाए गए थे बिकॉज 1947 से पहले हमारा देश अंग्रेजों के पास के साथ गुलाम था, ब्रिटिश के कॉलोनी थी ये। तो ब्रिटिश भी तो पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पे व्यापार करने ही तो आए थे, इसलिए हमारे पॉलिटिशियंस, हमारे प्लानर्स, हमारे थिंकर्स ने फॉरेन कैपिटल को मना किया हुआ था, रोका हुआ था कि अब कहीं दोबारा हमारी कंट्री में ऐसा ना हो, कि दोबारा हमारी कंट्री में कहीं कुछ ऐसा ना हो, ठीक है, कि कोई कंपनी हमारे देश में व्यापार करने आए, ठीक है, व्यापार करने आए और फिर यहाँ पे हमारे ऊपर राज करना शुरू कर दे, इसलिए डरे हुए थे। लेकिन 1991 के बाद हमने अपने आप को काफ़ी स्ट्रांग बना लिया पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, हर तरीके से। ओके जी, तो फिर इससे क्या हुआ, अब हमने फॉरेन ट्रेड के लिए रिस्ट्रिक्शंस और कंट्रोल्स को रिमूव कर दिया। ओपन कंपटीशन को इनकरेज कर दिया। ओपन कंपटीशन को हमने क्या किया, इनकरेज कर दिया। और फोर्थ पॉइंट क्या है, रिडक्शन इन टैरिफ। टैरिफ आप समझते हो ना, जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे जो टैक्सेस देने पड़ते हैं उसको टैरिफ बोलते हैं, simple. In order to encourage competitiveness, और कंपिटेटिवनेस को बढ़ावा देने के लिए tariff barriers have been withdrawn. Tariff barrier को विड्रॉ कर लिया गया। Most goods traded between India and the rest of the world. Most जो गुड्स ट्रेड किए गए हैं इंडिया और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में, ठीक है, उसमें और ज़्यादा कंपिटेटिवनेस लाने के लिए, ताकि हमारा सामान और देशों में भी जो फॉरेन मार्केट प्राइस है उसके बराबर आ जाए, इसलिए हमने टैक्सेस को भी कम कर दिया। विड्रॉल ऑफ क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस, पांचवा पॉइंट, उसमें क्या हुआ, अब सिंस 2001 में quantitative restrictions on all type of import items has been totally withdrawn. अब आपके पास पैसा होना चाहिए, आप कोई भी आइटम को इंपोर्ट कर सकते हो। This is the confirmatory with the Indian commitment to the WTO. और ये इंडिया की कमिटमेंट थी डब्ल्यूटीओ को जब हमने साइन किया था कि क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस को हम धीरे-धीरे ख़त्म कर देंगे। तो 1991 की पॉलिसी के बाद हम इतना आयात करेंगे, इतना क्वांटिटी बाहर से इंपोर्ट करेंगे, उन सारी चीज़ों पे हमने रिस्ट्रिक्शंस हटा दी हैं। अब कितनी भी क्वांटिटी में हम इंपोर्ट कर सकते हैं जो भी चीज़ हमें चाहिए, ठीक है जी। तो इसी के साथ ये globalisation वाला टॉपिक भी कंप्लीट होता है। कंक्लूड करता हूं मैं इस वीडियो को यहीं पे। आप इसके अगले टॉपिक्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियोस देखते रहें। ओके जी, डन।